हेलो फ्रेंड आप सबों का अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत है मैं आज मुल्ली की भुजिय बनाने जा रहे हैं देखिए इसको अच्छे से धो ली हूं धो करके पोच ली हूं हुआ है कि इसको काटते हैं देखिएससाइड की दंड़ी इसे और दोनो साइड से काट लूंगी एससे इसा बंस और दोनो साइड कांड़ाग से इसके बाद इसे गोल गोल काट लेंगे सारी इसको तकी यह भुजया बहुत टेस्टी लगता है, आप लोग बना करके ट्राइ करिएगा, और स्वादिष्ट भी बनता है, देखिए ऐसे गोल गोल पुरा काट लेंगे, पुरी मुल्ली, देखिए मुल्ली काट ले हूँ, और दो हरी मिर्च भी काटी हूँ, और चलते हैं गयेज की पुरा ग्रैस अनकर कड़ा ही रखंगी, इसमें तेल डाल देंगे, ज्यादा तेल नहीं पड़ता है, थोड़ा साही तेल इसमें पड़ता है, यह बहुत टेस्टी होता है, इसको पराठे पूरी के साथ खाईए, रोटी के साथ खाईए, और फटा फट बन भी जाता है, ज जो भी मेरे चैनल पे नहीं हो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिएगा, और कमेंट भी करिएगा, बेल आइकन दबाईएगा, ताकि जो भी नोटिफिकेशन हो सबसे पहले आप लोगों तक पहुंचे, और शेयर भी करिएगा, देखिए तेल गर अच्छे समिला लेंगे, इसको ढखेंगे नहीं, पहले तो फ्लेम मेडियम रहेगा, बार में फ्लेम को हाई कर लेंगे, देखिए ये एक मिनट हो गया, अब इसको अच्छे सेला करके, इसमें मासाले डाल दे रहे हूं, देखिए इसमें मासाले डाल दे रहे हूं, देखि एक चब थाई चमाच हल्ली, आधा चमाच लाल मिर्च, एक चब थाई चमाच अजमाई, नमक भी स्वादन उसार डालेंगे, बस मसाले इतने ही पड़ेगा, जादा इसमे मसाले भी नहीं पड़ता है, और इसको ऐसे ही, खूले में ही पकाएंगे, चलाते हुए, देखिए, एक मिनट हो गया, इसको चलाते हुए, इसको हाई फिलेम पे ही पकाएंगे, चलाते हुए, इसको छोड़ना नहीं है, नहीं तो जल जाएगा, टोटाल यह पास मिनट में पक जाता है, एक मिनट हो गया, चाल मिनट और चलाएंगे, दिखे फ्रेंट पास मिनट हो गया, रेडी हो गया है, हो गया ना जट पट, जट पट बनता भी है और तेस्ट लगता भी है, वेस का फ्लेम बंद कर दे रही है, रेडी हो गया, मुली जब भुजिया, फटा फट बन करके,